नमस्कार साथियों आज आप लोग को थमनिल से ही पता चल गया होगा कि आज का वीडियो क्या होने वाला है साथियों हम आपको प्राचीन भारतिय इतिहास को जानने का सुरोत बतलाने जा रहे हैं इसके बिना हम इतिहास को पढ़ना बहुत ही मुश्किल हीने नामुमकीन भी है साथियों हम साइन्टिफिक आधार से सोचें तो जदी कोई भी केमिकल्स या कोई भी मेटल्स या कोई भी बस्तु को बनाते हैं तो उसमें क्या-क्या चीज की ज़रत होती है उसका पूरा हमें डाटा रखना पड़ता है उसी परकार हम प्राचिन भारतिये इतिहास को पढ़ते हैं तो हमें भी डाटा के बिना ये प्राचिन इतिहास को पढ़ना मुश्किल हो जाता है इसलिए इतिहास कारों ने प्राचिन भारत के इतिहास को जानने के लिए कुछ स्रोत बताएं जिसके द्वारा आप इतिहास को आसानी तरीके से पढ़ सकते हैं और इसको समझ सकते हैं तो चलिए आज मैं वीडियो स्टार्ट करता हूं कि क्या-क्या स्रोते होती है तो पहला हम इसे तीन भाग में बाटेंगे वन टू थरी पहला है पुरा तात्विक स्रोत पुरा तात्विक पुरा तात्विक स्रोत दूसरा है साहितिक स्रोत अत्तीसरा है विदेशी विदेशी यात्रा बिर्तामत साथियों प्राचिन भारत के इतिहास को पढ़ने के लिए तीन स्रोत का होना बेहद ही जरूरी है जिसमें पहला स्रोत पुरा तात्विक स्रोत दूसरा स्रोत साहितिक स्रोत और तिसरा स्रोत विदेशी यात्रा बिर्तामत तो सबसे पहले मैं पुरा तात्विक स्रोत में हम पहले अभिलेक के द्वारा हम इतिहास को जान सकते हैं ये पत्थर पे लिखी हुई आकिर्टी होती है उसके बाद दूसरा है भवन और अस्मारक भवन और अस्मारक या भवन अस्मारक उसके बाद है तीश्रा सिक्का उसके बाद है चौथा मुर्ति कला उसके बाद चित्र कला अवसिस साथियों प्राचिन भारत के इतिहास के स्रोत के रूप में पुरातात्विक स्रोत में जदी हम पढ़ेंगे तो पहला है अभी लेक दूसरा भवन अस्मारक के द्वारा तीशरा सिक्का के द्वारा चौथा मुर्ति कला के द्वारा पाचमा चित्र कला के द्वारा छठा अवसिस के द्वारा हम प्राचिन भारतिये इतिहास को असानिक की तरक से पढ़ सकते हैं लेकिन ये सब को जानना बेहज जरूरी है, उसके बाद साहितिक स्रोत, साहितिक स्रोत में हम दो तरह के साहित पढ़ते हैं, एक धार्मिक साहित, और एक धर्मेतर साहित, धर्मेतर साहित, धर्मेतर साहित, धार्मिक साहित में हम तीन भाग के स्रोत, पहला बैदिक धर्म, बैदिक धर्म, दूसरा बौत धर्म, अब तीसरा जैन धर्म, जदी हम धर्मेतर साहित, धर्मेतर साहित का मतलव होता है, धर्म से, धर्म से, धर्म से, धर्म से, भिन, जिसमें आपको, वैशे गरांत को पढ़ेंगे, जिसमें उस समय, राजनितिक, धर्मिक, धर्मिक, राजनितिक आर्थिक, और धर्मिक, अधरित, ग्रंत, जिसमें हम, चानक का अध्शास्त्र, धर्मिक साहित में साथियों, हम दो तरह के, शाहितिक स्रोत में हम दो तरह के, श्रोत बाटते हैं, एक धर्मिक साहित, एक धर्मिक साहित, एक धर्मिक साहित, जिसमें धर्मिक साहित में हम, बैदिक धर्म, इसमें बहुत धर्म, इसमें जैन धर्म, बैदिक धर्म में हम, चार बेद पे, उपनिशद पे, पुरान पे, सबसे पुरान कितने हैं, पुरान सबसे कौन पुराना है, बेद कितने हैं, बेद के ब्रामन कौन थे, उप बेद उसका क्या है, उसका पुरोहित क्या है, इस सब पे विशेश चर्चा करें बौत धर्म में हम बौत धर्म के सूत पीटक बिने पीटक जैसे गरंथों के बारे में जानेंगे और जैन धर्म के जो उस काल उस समय के जो गरंथ है जिसके द्वारा जैन धर्म की जानकारी मिलती है उसके द्वारा हम परेंगे धर्मेतर साहित कहने का मतलब धर्म से भीन मतलब ये धर्मिक है इस से भीन इसमें मुखरूप से उस समय उस काल के धर्मिक राजनितिक आर्थिक और धर्मिक जीवन पे जीवन पे धर्मिक जीवन पे अधारित ग्रन्त है जिसमें चानक यानि विश्नु गुप्ट का महानगरंथ अर्थ सास्त्र और से बहुत से विद्वान खालिदास, सुद्रक, हर्चरित्र, काभी, भीवरन से हम प्राचिन भार्तिये इतिहास को समझ सकते हैं तीसरा हम चर्चा करें तो इसमें विदेशी यात्रा बित्रांथ, विदेशी यात्रा बित्रांथ में हम उस समय के जो विदेश से आये हुए थे महान, महान, विद्वान, यात्री, जिसने इस देश में कुछ ग्रंत भी लिखे, कुछ पुष्टक लिखे, उसके द्वारा भी हम प्राचिन भारतिय इतिहास को समझ सकते हैं इसमें तीन तरह के तीन देशों के द्वारा आए गए विद्वानों की बात होती है जिसमें युनान और रोम उसके बाद चीन के ले खक उसके बाद अरब के ले खक साथियों प्राचिन भारत के इतिहास के जानकारी के लिए हम तीसरा पहलू है विदेशी यात्रा बिर्टांत जिसमें उस दोर के ले खक मुख रूप से युनान और रोम के ले खक या युनान और रोम के विद्वान या चीन के ले खक या यात्री जिसमें हम लोग पढ़ेंगे फाहयान युनान में हम पढ़ेंगे हेरोडोटस पलीनी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा उसके वाद अरब के ले खक के द्वारा भी हम प्राचिन भारतिय इतिहास को हम बिल्कुल तरह से असान तरीका से पढ़ सकते हैं साथियो आप इसका इसकी रोम सोट ले लिजिए ताकि सभी का विडियो अलग लगाएगा पहला पुरातात्विक स्रोत का उसके बाद दूसरा साहितिक स्रोत का तिसरा विदेशी यात्रा पिरतांत का ये छोटा कंपाइल किया हुआ एक एक का थोड़ा थोड़ा बताया हुआ विडियो मिलेगा क्योंकि विडियो काफी लंबा हो जा रहता है इसलिए आप लोग इसका स्क्रीन सोट ले और मैं थोड़ा थोड़ा ही एक्जाम के पॉइंट आप भ्यू से पढ़ाऊंगा आपको जिदि वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक, सस्क्राइब, बेल बटन, बेल आइकन, बेल बजाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द मिले हम बहुत ही मेहनत करके हर वीडियो को बनाओंगा साथियो इससे पहले वाले वीडियो मैं जोगरफी का बनाया था तो इसमें थोड़ा सा एक दो जगे एरर हो गया बोलने में जिसमें उत्री सहादरी को हम दच्छनी या उत्री घाट बोल दिये थे और गढ़ पात को हम गढ़ जात बोल दिये थे थोड़ा आप लोग इस इरर को सुधार लेंगे और मेरा सहता करेंगे मेरा मदद करेंगे क्योंकि हम यूटूब पर अभी बिगनर हैं धीरे धीरे हम आप लोग के लिए एकजाम के भीव से बहुत हैं सुन्दर बहुत हैं सांदार वीडियो लेकर आओंगा थेंक यू धन्वाद औल दा बेस्ट गुड नाइट